Welcome back to stock market hill. आज हम बात करेंगे Modison Metal लिमिटेड के बारे में। बहत्तर रुपए पे स्टॉक चल रहा है। इस वीडियो में एंड तक बने रहिए, आपको कंपनी का फंडामेंटल तो पता चलेगा ही चलेगा, साथ ही साथ यहाँ से स्टॉक के क्या लेवल बन रहा है, टारगेट यहाँ से कितना होना चाहिए, उस पर भी हम बात करेंगे। तो वीडियो का एंड तक जरूर देखिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। 233 करोड़ की कंपनी है, काफ़ी छोटी कंपनी, माइक्रो कैप का है, तो इसमें इन्वेस्टमेंट आपको लेस करना होगा क्योंकि जो भी कंपनी छोटी होती है उसमें मैनिपुलेशन के चांसेस ज़्यादा रहती है। और मैं इसका चार्ट दिखाऊंगा, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा कि क्यों इसमें हमें इन्वेस्ट लेस करना चाहिए। बाकी अगर आप इसका वैल्यूएशन देखते हैं तो इंडस्ट्री के हिसाब से इसका वैल्यूएशन अभी मतलब वन बाय टू चल रहा है, काफ़ी सस्ते रेट पे स्टॉक मिल रहा है। आर ओ सी आर ओ ई देखेंगे तो R O C R O E fair enough है, जिस तरह से जिस तरह की कंपनी है उस हिसाब से हम R O C R O E कह सकते हैं कि ठीक ठाक है। डेप्थ पहले 21 करोड़ का था बट अभी 17 करोड़ का, यानी डेप्थ कंपनी ने यहाँ पे रिड्यूस किया है। 214 करोड़ का एसेट है, 173 करोड़ का रिजर्व है और बावन परसेंट से ज़्यादा प्रमोटर की होल्डिंग है। और सबसे अच्छी बात क्या है कि बुक वैल्यू के आसपास ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। 105 का हाई है साल भर में, उनचास रुपये साठ पैसे का लो है, one point forty percent dividend yield है, यानी कि कंपनी डिविडेंड भी अनाउंस करती रहती है। एक रुपये का face value plus percentage zero percent है, पिछले साल के मुकाबले सेल्स जो है यहाँ पे कंपनी की दस परसेंट बढ़ी है। बेसिकली मेटल सेक्टर की कंपनी है। इसके अलावा कंपनी को अगर आप देखेंगे तो कंपनी और भी काम करती है, जैसे कि silver tungsten, silver tungsten carbide contact, ये सभी बनाती है। Plus medium voltage, low voltage और हाई वोल्टेज स्विच गियर्स बनाती है। तो मतलब कंपनी का जो काम है वो सीमित नहीं है, बहुत सारे सेक्टर में कंपनी काम करती है, जैसे automotive, engineering, aero, aerospace, marine, defences and railways, यहाँ सब कंपनी काम करती है। तो कंपनी का जो बिजनेस है वो छोटा नहीं है, कंपनी का बिजनेस बड़ा है, बट अभी छोटे स्तर पे कंपनी काम कर रही है क्योंकि कंपनी का जो मार्केट कैप है वो ज़्यादा नहीं है। बाकी अगर आप देखेंगे क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे परफॉर्मेंस, तो यहाँ पे सेल्स जो है कंपनी की 49 करोड़ थी पहले और अभी देखेंगे तो 89 करोड़ की, मतलब कि कंपनी की जो परफॉर्मेंस है पिछले दो सालों में बढ़ी है। प्रॉफिट पहले एक करोड़ के आसपास था और अभी देखेंगे तो पाँच करोड़ का प्रॉफिट है। तो पिछले दो सालों में कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव किया है। तो चलिए साल दर साल देख लेते हैं कंपनी का परफॉर्मेंस कैसा है। तो साल दर साल देखेंगे तो पहले 127 करोड़ की कंपनी की सेल्स थी और अभी 340 करोड़ की सेल्स हो चुकी है, यानी कंपनी का जो सेल्स है वो एक्सपोनेंशियली बढ़ा है। यहाँ पे प्रॉफिट पहले 16 करोड़ का था बट अभी 15 करोड़ का है। यहाँ पे सबसे एक अच्छी चीज़ जो कि मुझे नहीं लगी वो ये कि कंपनी का नेट प्रॉफिट ज़्यादा चेंज नहीं हुआ है। कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो बिल्कुल सेम है, जितना पहले था उतना अभी भी है। यानी कि कंपनी सेल्स तो अच्छा जनरेट कर ले रही है लेकिन एक्सपेंस कंपनी हैंडल नहीं कर पा रही है। पहले कंपनी 97 करोड़ का एक्सपेंस खर्च करती थी बट अभी 309 करोड़ का एक्सपेंस खर्च कर रही है। इसका मतलब क्या है कि कंपनी जितना मतलब कंपनी का कोई ज़्यादा जो मैनेजमेंट है वो बहुत अच्छे से काम नहीं कर पा रहा। हालांकि कंपनी प्रॉफिट यहाँ पे जनरेट और कर सकती है अगर और अच्छे से मैनेजमेंट काम करे, बट यहाँ पर थोड़ा सा ये दिक्कत हो रहा है कि बार बार एक्सपेंसेस ज़्यादा कंपनी खर्च कर रही है, जिस वजह से नेट प्रॉफिट हमेशा इक्वल आ रहा है। तो ये अगर इस पे कंपनी काम करती है, अगर यहाँ पे एक्सपेंस पे कंपनी काम करती है तो ज़रूर आपको ये स्टॉक जो है वो अच्छे खासे पी रेशियो, मतलब काफ़ी कम पी रेशियो पे ये स्टॉक देखने को मिल सकता है और वहाँ से और ज़्यादा अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है। बाकी पिछले पाँच सालों में सेल्स देखेंगे तो सेल्स बारह परसेंट बढ़ी है, प्रॉफिट तीन परसेंट बढ़ा है, सी ए जी आर वन परसेंट और रिटर्न ऑन इक्विटी बारह परसेंट बढ़ा है। कैश फ्लो देखें तो पहले कैश फ्लो कितना था एक साल पहले, माइनस वन था, एक करोड़ माइनस में था, बट अभी प्लस फोर देखने को हमें मिल रहा है। बाकी अगर आप इसमें देखेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न तो प्रमोटर का जो स्टेक है इसमें वो बावन परसेंट के आसपास है, जीरो पर जीरो परसेंट स्टेक जो है एफ आई का है, डी आई का भी जीरो है और फोर्टी एट परसेंट के आसपास पब्लिक का स्टेक देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे एफ आई की होल्डिंग कम हो गई है, डी आई की होल्डिंग रिमेन सेम और बाकी बची जो होल्डिंग है वो बढ़ी है पब्लिक की। तो ऑल ओवर कंपनी का फंडामेंटल अच्छा है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कंपनी अच्छा काम नहीं कर रही है, बट साल दर साल अगर आप देखेंगे तो कंपनी का कुछ ज़्यादा खास प्रदर्शन नहीं आ रहा है। अगर आप प्रॉफिट की दृष्टि से देखते हैं तो प्रॉफिट कंपनी पहले की तुलना में अभी भी उतना ही जनरेट कर रही है। यहाँ पे कम से कम कंपनी का जो प्रॉफिट है वो साठ करोड़ सत्तर करोड़ तक आना चाहिए था अभी तक, बट पंद्रह करोड़ आया है। तो चलिए यहाँ पे तो देख लिया कि एनालिसिस हमने कर ली कि फंडामेंटल कंपनी का कैसा है। अब देखते हैं कि चार्ट पे कुछ खास है या नहीं, कोई पैटर्न फॉर्म हो रहा है या नहीं, यहाँ पे हम बात करते हैं। तो देखिए यहाँ पे वन डे का टाइम फ्रेम मैंने लगाया है और अगर आप इसमें ध्यान से देखेंगे तो इसमें एक लेवल फॉर्म हो रहा है, एक ये ऑलमोस्ट लेवल है 85 के आसपास का। यहाँ से स्टॉक का जो टारगेट है वो 85 तक हो सकता है, मार्केट बुलिश है तो ये 85 तक आराम से चला जाएगा। तो ये आपका फर्स्ट टारगेट होना चाहिए। आफ्टर ब्रेकिंग दिस आप 95 के लिए ट्राई कर सकते हैं और 95 अगर ब्रेक कर गया तो स्टॉक आपको 120 पे देखने को आराम से मिल जाएगा। बाकी अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए कंसीडर करना चाहते हैं तो काफ़ी कम स्टेक इसमें बाय कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा अगर आप इसमें इन्वेस्ट कर, करते हैं तो हो सकता है कि आपका ये लॉस भी हो जाए, क्योंकि कंपनी का जो प्रदर्शन है वो अच्छा है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कंपनी का प्रदर्शन खराब है, बट यहाँ पे प्रॉफिट कंपनी का कुछ खास नहीं हो रहा है। अब देखिए यहाँ पर हमने ये चीज़ समझ ली, लेकिन एक चीज़ और इसमें देखिए, अगर आपने इसमें चार्ट में ऑब्जर्व किया होगा तो इसमें विक ज़्यादा बनती है। देखिए यहाँ पे बड़ी विक बनी, यहाँ पे भी विक बनी, और यहाँ पे आपको तो देखने को मिल रहा है वो तो नॉर्मल है, टॉप पे बनती है विक। यहाँ पे देखेंगे तो ऑलमोस्ट ये भी विक बन रही है, मतलब मैक्सिमम जितने भी कैंडलस्टिक आप देख रहे हैं सब पे विक बना है। आप जिस भी जिस भी स्टॉक में अगर आप चार्ट पैटर्न देख रहे हैं तो उसमें जब भी विक बड़ी बनती है तो इसका मतलब क्या है कि उस स्टॉक पे उस स्टॉक पे ज़्यादा मतलब जो एक्टिव हैं वो ऑपरेटर्स एक्टिव हैं, जिसमें ज़्यादा बड़ी विक आ रही है, ऑपरेटर्स ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, क्योंकि वो क्या करते हैं, यहाँ पे स्टॉक ओपन हुआ, स्टॉक को ऊपर खींचते खींचते ऑलमोस्ट यहाँ तक ले आएंगे, यहाँ तक ले आएंगे, उसके बाद नीचे कहीं आकर के क्लोजिंग कराएंगे, जिस वजह से ऐसे स्टॉक आपको कैंडलस्टिक देखने को मिलता है। तो ऐसे स्टॉक से थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। अगर अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए हैं तो शॉर्ट टर्म में ऐसे स्टॉक ज़्यादा बेटर नहीं होते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए ज़रूर अच्छे होते हैं, बट काफ़ी कम इसमें इन्वेस्टमेंट करिएगा। I hope video अच्छी लगेगी, इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, स्टॉक को बाय सेल करने से पहले एनालिसिस जरूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।